गाइस आज की वीडियो हमारी आइफोन लेते समय किन बातों को ध्यार रखना चाहिए मुझे इंस्ट्राग्राम पर बहुत सारे मैसेज आते रहते हैं कि भाई मैंने नया आइफोन लिया और उसका कैमरा से इसे काम नहीं कर रहा हूं इस वीडियो मैं आपको पूरा गाइड करने वाला हूं कि अगर आपने एक नया आइफोन लेना है तो कहां से लेना चाहिए क्या वह ओरिजन आइफोन है या फिर ओरिजनल आइफोन नहीं है सारी बात करेंगे हम इस वीडियो में सो हाई गाइस में नाव बिने एंट स्वालत है आपका हमारे स्वीडियो चैनल टेक ओन ट्रेंड में है तो बेसिकली गाइस जब भी हम नया आइफोन लेने के सोच रहे होते हैं तो हमारे सामने तीन ओप्शन होती है नंबर एक डिटेलर के पास जाए और नया आइफोन ल लेना चाहिए और कहां से बेस्ट होता है और अगर आप सेकंड आइफोन लेने के सोच रहे हैं तो उसके उपर मैं एक अलग से वीडियो लेकर आऊंगा कि कैसे पता लगाए जाए कि इस आइफोन की क्वालिटी कैसी है तो वह अलग वीडियो में आएगा तो यहां पर सब के काड़ पर 6,000 का कैस वैक का ओफर चला रहता है तो वो ओफर आप रिटेलर के पास भी अप्लाई कर सकते हो और बहां पर भी आपको कैस वैक का ओफर मिलेगा तो आप जरूर इस बात का ध्यान रखें अगर आप पैसा बचाना चाहते हो तो ओफर का यूज करें और दू इसरी बात जब आप फोन ले रहे हो अगर आपको फोन सस्ते में मेर रहा है तो उससे जरूर पूछें कि यह नया स्मार्टफोन है या रिफबलिष्ट है तो इस बारे में जरूर पूछें और यहां पर आपको model number दिख रहा होगा तो यहां पर model number में आपको जो first alphabet दिख रहा होगा तो यह अगर amp है तो आपको घबराने की कोई जरूत नहीं आपको phone बिल्कुल new है और अगर आपके phone के model number में सबसे पहले लिखा होगा इसका मतलब है कि आपका phone जो रिप्लेश्मेंट डिवाइस है तो यहां पर रिप्लेश्मेंट डिवाइस वह होता है जब कोई नया iPhone लेता है और उसमें कोई प्रॉलम आ जाती है लाइक उसका माइक निचर रहा या फिर कोई भी प्रॉलम आती है तो iPhone के service एंटर वाले जिस बंदे ने वरांटी क्लेम की होते है उसे एक नया replacement device दे देते हैं वह होता है हमारा replacement device जो कि हमारे model नमबर में end से start होता है और यहां पर model नमबर के आगे F लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि आपका फोन है वो रिफवलिस्ट है तो जो iPhone में थोड़ी बहुत प्रॉलम होते है आईफोन वाले उन devices को repair करके फिर से market में लेक है Apple तो अब आते हैं अपनी दूसरी option के दर जो कि हमारे e-store Amazon और Flipkart तो जब आप Amazon और Flipkart से smartphone ले रहे हो तो बहां से तो आपको original smartphone मिलता है तो यहां पर बात यह है कि जब आप iPhone ले रहे हो तो एक बात का ध्यान रखें ऊपर जो URL होता है website का उसे जरूर चेक करें Amazon.in होना चाहिए यहां फिर flipkart.com ही होना चाहिए यहां पर बहुत सारे लोग fraud के सिकार होते हैं यहां पर same interface होता है पूरी के पूरी website का जैसे कि आप इस screen recording में दे सकते हो पूरी पूरी Amazon की basic website लग रही है जब आप यहां से smartphone ले रहते हो तो आपको smartphone आप तक नहीं पहुंचता है और जो payment होती है वो Amazon बालों को पास नहीं जाती है वो जाते उस fraud बंदे के पास में तो आपने ध्यान रखना है website का URL जरूर चेक करें कि वो original website है या फिर गलत website है यहां पर जब festival बगारा होते हैं तब तो यह fraud बंदे जो होते हैं वो बहुत जादा ऐसी fake websites बनाते हैं और ब बता देता हूं कि फॉर्ण से सस्ते मिलते हैं iPhone इंडिया के मुकाबले तो यहां पर आपको बता देता हूं अगर आपको कोई जानने बाला बंदा है जो आपका फोन लेकर आ रहा है तब सही है अगर आप किसी unknown person से phone मंगवा रहे हो जिसे आप जानते नहीं हो उसने आपको से जूटे दिलासे दे के रखें कि हम सस्ते में आपको iPhone प्रवाइड करवा देंगे तो भाई साइब इन चक्रों में बिल्कुल भी ना पढ़े मुझे Instagram पर बहुत सारे message आते रहते हैं कि ऐसे Instagram Facebook से मुझे contact मिला था कि दुबए इसे एक ladies आब वो iPhone को सस्ते में ले क्योंकि इस तरह के scam बहुत सारे हो रहे हैं so guys फिलाल इतना इस वीडियो में अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपका कोई भी सुजाब हो तो मुझे बता सकते हैं आप नीचे comment box में और झाल झाल